दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel In-Box में। दोस्तों, आपने हमें बहुत सपोर्ट किया है और मुझे उम्मीद है कि आप आगे भी यूं ही सपोर्ट करते रहेंगे। धन्यवाद। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में एक और एक्सप्रेसवे बनाया जा रहा है जिसका नाम गोरखपुर शामली इकोनॉमिक कॉरिडोर है। जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है कि इस एक्सप्रेसवे का उद्देश्य इसके साथ लगने वाले शहरों और गांवों में आर्थिक गतिविधियों में तेजी लाना है। यह एक्सप्रेसवे छह लेन का होगा। छह लेन वाले इस ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे की लंबाई करीब सात सौ किलोमीटर होगी। इसके निर्माण को लेकर तैयारियां तेजी से जारी हैं। एक सलाहकार कंपनी को इसकी विस्तृत रिपोर्ट बनाने के लिए कहा गया है। शामली से गोरखपुर के बीच बाईस जिलों में अधिग्रहण की प्रतिक्रिया इस रिपोर्ट के आने के बाद की जाएगी। पिछले एक साल से यूपी के पश्चिम छोर को पूर्वी छोर से जोड़ने के लिए सात सौ किलोमीटर लंबे Gorakhpur Shamli greenfield economy corridor के निर्माण कार्य को लेकर तैयारियां चल रही हैं। इस प्रोजेक्ट का जिम्मा National Highway Authority of India को दिया गया है। यह यूपी का तीसरा सबसे बड़ा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे होगा। ये एक्सप्रेसवे नेपाल और भारत की सीमा के पास से होकर गुजरेगा और इससे पूरे इलाके में रोड कनेक्टिविटी को बढ़ावा मिलेगा। यह एक्सप्रेसवे शामली जिले के गोगवान जलालपुर के पास से शुरू होकर गोरखपुर तक जाएगा और यूपी के बाईस जिले वे बत्तीस तहसीलों से होकर गुजरेगा। इसकी खास बात यह है कि Gorakhpur Shamli expressway Punjab north east corridor का भी एक हिस्सा है। इस ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के बनने के बाद सिर्फ यातायात ही सुगम नहीं हो जाएगी, बल्कि इमरजेंसी में भी इसका उपयोग किया जा सकता है। इस एक्सप्रेसवे पर एयर स्ट्रिप भी बनाई जाएगी, जिसका इस्तेमाल नेपाल के रास्ते चीन से मिलने वाली चुनौतियों से निपटने के लिए किया जाएगा। यह एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश के पश्चिम छोर को पूर्वी छोर से जोड़ेगा। इसके लिए सिद्धार्थनगर, संत बीर नगर, बहराइच, बहरामपुर आदि जिलों में सर्वे किया जा रहा है। लखनऊ, हरदोई, शाहजहांपुर, सीतापुर, बरेली, बदायूं, मुरादाबाद, रामपुर, संभल, बिजनौर, अमरोहा, मेरठ, सहारनपुर और मुजफ्फरनगर को जोड़ते हुए यह एक्सप्रेसवे शामली तक जाएगा। इस एक्सप्रेसवे का निर्माण उत्तर प्रदेश में रोड कनेक्टिविटी को और बेहतर बनाने के लिए किया जा रहा है। इस एक्सप्रेसवे में पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर की लंबाई वाला गंगा एक्सप्रेसवे भी शामिल है, जिससे ग्रामीण इलाकों को और बेहतर रोड कनेक्टिविटी मिलेगी। यह सभी एक्सप्रेसवे यूपी में औद्योगिक विकास के साथ राज्य की उन्नति के लिए भी मददगार साबित होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप अपना प्यार और सहयोग यूं ही बनाए रखें। धन्यवाद।